नमस्कार आप देख रहे हैं अमर उजाला मैल अली सिंग राजपूत और आज हमारे साथ हैं 36 गड़ के पुरू मंत्री और राइपुर दक्षिन से बीजेपी प्रत्यासी ब्रिजमोहन अगरवाल जी इस बार हर बार की तर नया चहरा राइपू दक्षिसे महंतराम सुन्दरदाज जी को उतारा गया है क्या करेंगे हम उनको स्वागत करते हैं अभिनंदन करते हैं और वो तो लड़ना नहीं कहाते थे जानगीर से लड़ना चाहते थे कॉंग्रेस ने उनको यहां से उतार दिया है अच्छा है? हर बार आपको उनका आसिरवाद महंद जी का मिलता रहा है इस बार वो खुद चुनावी रण में है तो इस बार भी आसिरवाद आपको मिलेगा? सियोन भुपेश बागिल ने कहा है कि केंदर सरकार मुझे भी जेल में डालना चाहते है उनको कोई मोका नहीं मिल पा रहा है ऐसा है उनके जो कृत्ते हैं वो खुद स्विकार कर रहे हैं कि जेल में जाने लायक है वो तो केंदर सरकार की महरवानी है कि उनको बक्स दिया गया है नहीं तो 36 गर में जितने घोटाले हुए है 36 गर में जितना माफिया राज हुआ है जितना ब्रस्टा चार हुआ है चाहे सराब घोटाला हो चाहे कोईला घोटाला हो चाहे जंगल घोटाला हो चाहे डियमेप घोटाला हो चाहे धान गोटाला और लोदेगो का तो महादे वैब घोताला हो। तो घोतालो की तो अंबार है। और ऐसे घोताले वाली सरकार को तो एक मिनट भी रहने का अधिकार नहीं है। परन्तु वो बने हुए है जनता इसका बद्ला आने वाले चुनाओं मेलेगी महला मानपूर में बीजेपी एक नेता की हत्या की गई है इसे टार्गेट किलिंग भी करार किया जगा हम पहले दिन से कह रहे हैं कि कॉंग्रेस पार्टी और उनकी सरकार लोगों को सुरक्षा प्रदाने की पा रही है और बीजेपी के नेताओं के टार्गेट किलिंग पहले भी बस्तर में हुई है और अब महला मानपूर में टार्गेट किलिंग होना यह अलार्मिंग है हमारे अजया चंद्राकर जी ने पहले ही कहा है कि कॉंग्रेस पार्टी किसी की भी हत्या करवा सकती है अगर वहाँ पर महुला मानपूर में बीजेपी के कारिकरता की हत्या हुई है तो मुख्यमंति को जवाब देना चाहिए कि सरकार नाम की कोई चीज है की नहीं प्रशासन की व्यवस्ता चुनाव आयोग को अपने हाथ में ले लेना चाहिए तरगेट किलिंग ने इस बात को बता दिया है मोहला मानपूर के भीजेपी कारिकरता की हत्या को कि ये सासन और ये प्रसासन चुनाव को समाल नहीं सकता लोगों को जीवन को बचा नहीं सकता अब कांग्रेस के मजबूरी है हर चुनाव में नया प्रत्यासी कांग्रेस के पास तो यहाँ प्रत्यासी ही नहीं है और महन्त जी को बिना इक्षा के उटारा गया है अरंतू हम तो यह मानते हैं कि कॉंग्रेस से लड़ाई है हम उनका स्वागत करते हैं अभिनंदन करते हैं इसरी सवाल राइपूर्डचिन की जंता से मेरी अपीड है कि साथ बार यहाँ की जंता पिर से कमल पूर का बटन दबाएं और भारती जनता पाटी को जीताएं और यहां से संदेज दें कि पूरे 36 गर में भारती जनता पाटी जीते और बीजेपी की सरकार बने और फिर से विकास का द्वार खुले हैं तो ये थे हमारे साथ ब्रिजोहन अगरवाल जी जीन्नों ने कहा कि 7 बात रायपूर की जनता जीती है और 8 वी रायपूर की जनता जीतेगी अमरुजाला के लिए रायपूर से मैं लली सिंगराजपूत निष्पक्ष निर्भी निरंदा